Navratri की शुरुआत हो रही है और माता दुर्गा की पूजा में लौंग का प्रयोग किया जाता है। ज्योतिष शास्त्र में माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए लौंग के कुछ विशेष उपाय बताए गए हैं। इन उपायों व टोटकों के करने से आपका भाग्योदय होता है और माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आइए जानते हैं चैत्र Navratri में किए जाने वाले लौंग के इन टोटकों के बारे में। Navratri के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। Navratri के दिनों में भक्त माता दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए तरह तरह के उपाय करते हैं। ज्योतिष शास्त्र में माँ दुर्गा का प्रसन्न करने के लिए लौंग के कुछ विशेष उपाय बताए गए हैं। चैत्र Navratri में लौंग के इन उपायों व टोटकों के करने से माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों का आशीर्वाद मिलता है और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही ग्रह नक्षत्रों का शुभ प्रभाव भी मिलता है। आइए जानते हैं चैत्र Navratri में माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए लौंग के इन उपायों व टोटकों के बारे में। धन संबंधित समस्याओं से मुक्ति के लिए एक पीले कपड़े में लौंग का जोड़ा, पांच सुपारी, पांच इलायची रखकर एक पोटली बना लें और नौ दिन तक उसको माता के सामने रखें और माता के साथ उसकी भी हर रोज पूजा करें। फिर Navratri के अंतिम दिन पोटली को तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि बढ़ती है और परिवार के सदस्यों की उन्नति भी होती है। Navratri के नौ दिनों में हर रोज जलते हुए कपूर पर एक लौंग रख लें और फिर उसको पूरे घर में घुमाएं। ऐसा करने से घर में मौजूद सभी तरह के दोष दूर होते हैं और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है। घर में सकारात्मक ऊर्जा के रहने से माँ दुर्गा का भी घर में वास होता है, जिससे मंगल ही मंगल बना रहता है। साथ ही परिवार के सदस्यों में आपसी प्रेम बना रहता है और समाज में सम्मान भी मिलता है। राहु केतु के अशुभ प्रभाव से राहत पाने के लिए चैत्र Navratri के नौ दिन शिवलिंग पर लौंग चढ़ाएं और शिव परिवार का पूजन करें। ऐसा करने से छाया ग्रह के अशुभ प्रभाव से मुक्ति मिलती है और आपके अटके हुए कार्य बनने लग जाते हैं। लाख मेहनत करने के बाद भी करियर में अच्छी उन्नति नहीं हो रही है या सैलरी में बढ़ोतरी नहीं हो रही, तो चैत्र Navratri में हर रोज लौंग का जोड़ा लेकर उसको अपने सिर से लेकर पैर तक सात बार वार लें और माता दुर्गा के चरणों में अर्पित कर दें, या फिर आपके घर पर अग्यरी होती है तो उसमें अर्पित कर दें। ऐसा करने से करियर में अच्छी बढ़ोतरी होगी और धन प्राप्ति के नए नए मार्ग भी बनेंगे। वैवाहिक जीवन में लड़ाई झगड़ा होता रहता है या बात तलाक पहुंच गई है, तो चैत्र Navratri की अष्टमी तिथि को तीन लौंग को लाल कपड़े में बांधकर माँ दुर्गा के मंदिर में रख आएं। साथ ही महागौरी माता को गुलाब के फूल के साथ लौंग अर्पित करके पूजन करें और फिर गुलाब को अपने कमरे में रख लें और लौंग को चाय में डालकर पति पत्नी दोनों पी लें। ऐसा करने से दोनों के बीच आपसी प्रेम मजबूत होगा और सभी तरह के लड़ाई झगड़े बंद हो जाएंगे। Navratri के पावन मौके पर कुछ खास चीजें घर लाना बहुत शुभ माना गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन चीजों को घर लाने से माता रानी की कृपा बनी रहती है और कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती। हिंदू धर्म में शारदीय Navratri के पर्व का विशेष महत्व है।
नौ दिनों तक चलने वाला ये पावन त्योहार माँ दुर्गा को समर्पित है। इन दिनों देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। कहते हैं कि इन दिनों जो भी भक्त माता रानी से सच्चे दिल से कुछ भी मांगता है तो माँ अपने भक्तों की पुकार को खाली नहीं जाने देती। भक्त भी अपनी माँ के स्वागत में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। वे पूरे नौ दिनों उपवास करते हैं और माँ की आराधना में लीन हो जाते हैं। आपको बता दें, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Navratri पर कुछ विशेष चीज़ें लाना बहुत शुभ माना गया है। कहते हैं कि इन चीज़ों को घर लाने से माँ दुर्गा बहुत प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बनाए रखती हैं। तो चलिए जानते हैं उन खास चीज़ों के बारे में घर ले आएँ। चांदी का सिक्का धार्मिक रूप से Navratri में चांदी का सिक्का घर लाना बेहद ही शुभ माना जाता है। इसे माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। कहते हैं कि चांदी के सिक्के को लाकर उसे मंदिर में स्थापित कर पूजने से घर में बरकत बनी रहती है और पैसों की कमी नहीं होती। ऐसे में आप भी इस Navratri चांदी का सिक्का अपने घर ला सकते हैं। हालांकि धार्मिक रूप से जिस सिक्के पर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की तस्वीर बनी हो, उसे ज़्यादा पवित्र माना जाता है। तुलसी का पौधा धार्मिक रूप से बहुत शुभ माना जाने वाला। तुलसी का पौधा अगर अभी तक आपके घर में नहीं है तो इस Navratri एक तुलसी का पौधा ज़रूर खरीद लाएं। Navratri के पावन मौके पर इसे लाना बेहद ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि इन दिनों रोज़ाना माँ तुलसी के आगे दिया लगाने और जल देने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और घर में सुख शांति बनी रहती है। माँ लक्ष्मी की तस्वीर। Navratri में माता लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति लाना भी बहुत शुभ माना जाता है। कहते हैं कि Navratri में माँ दुर्गा की ही स्वरूप देवी लक्ष्मी की पूजा करने से घर में हमेशा सुख और समृद्धि बनी रहती है। हालांकि मूर्ति या तस्वीर लाते समय ध्यान रखें कि माता लक्ष्मी बैठी हुई मुद्रा में हो। धार्मिक रूप से इसे ही शुभ बताया गया है। माता रानी के सोलह श्रृंगार। Navratri में माता रानी का सोलह श्रृंगार करना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि जो महिलाएं Navratri में माँ दुर्गा को सोलह श्रृंगार अर्पित करती हैं, उन्हें अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ऐसे में आपको Navratri में ज़रूर माता रानी के लिए श्रृंगार का सामान लाना चाहिए। आप अपने घर में विरामण माता रानी की मूर्ति या तस्वीर का श्रृंगार भी कर सकती हैं। Navratri में इसका बहुत महत्व बताया गया है। करें कलश की स्थापना। Navratri के पहले दिन कलश की स्थापना करने का विशेष महत्व है। ऐसे में आप Navratri में कलश ज़रूर खरीदें। आप अपनी सामर्थ्य अनुसार मिट्टी, पीतल, सोना या चांदी कैसा भी कलश खरीद सकते हैं। इस कलश में नारियल और आम के पत्ते लगाकर माता की चौकी पर स्थापित करें।
कहते हैं कि ऐसा करने से भक्तों को माता रानी का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। शारदीय Navratri सनातन धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक माना जाता है। इसे देश भर में बड़े ही उत्साह और धूमधाम से मनाया जाता है। Navratri का यह पावन पर्व अश्विन अमावस्या के खत्म होने के अगले दिन से शुरू होता है। इस बार शारदीय Navratri तीन अक्टूबर वीरवार से शुरू हो रहे हैं और यह बारह अक्टूबर तक चलेंगे। नौ दिनों तब धूमधाम से मनाया जाने वाला यह त्योहार मां दुर्गा को समर्पित होता है। इन दिनों माता रानी की पूजा अर्चना की जाती है और भक्त मां को प्रसन्न करने के लिए व्रत पूजन और तमाम तरह के उपाय करते हैं। शारदीय Navratri के दौरान कुछ विशेष उपाय करने से माता रानी खुश होती हैं और आपकी हर मनोकामना पूरी करती हैं। घर खरीदने के लिए करें ये उपाय। यदि आप खुद का घर बनाना या खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो इसके लिए Navratri में मिट्टी का छोटा सा घर बनाकर पूजा स्थल में रख दें। ऐसा करने से माता रानी आपका ये सपना जल्दी सच करेंगी। उन्नति के लिए उपाय। Navratri के दौरान किसी भी दिन घर में तुलसी का पौधा लगाएं। अगर आपने घर में पहले से तुलसी का पौधा है तो एक सिक्के के साथ अपनी मन्नत मांगें। फिर इस सिक्के को तुलसी के नीचे मिट्टी में दबा दें। इससे आपकी उन्नति के नए मार्ग प्रशस्त होंगे। गृह के क्लेश दूर करने के उपाय। अगर आपने घर में हमेशा तनाव का माहौल रहता है तो Navratri में नौ दिनों तक लगातार पान के पत्ते पर केसर को रखकर दुर्गा स्तोत्र और दुर्गा नामावली का पाठ करें। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगेगा। धन प्राप्ति के उपाय। अगर आपके साथ पैसों की समस्या रहती है तो आप Navratri में एक पान के पत्ते पर गुलाब की कुछ पंखुड़ियां रखें और माँ दुर्गा को अर्पित करें। माना जाता है कि ऐसा करने से धन आगमन के रास्ते खुलते हैं। इस उपाय से आपको पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तरक्की के लिए करें ये उपाय। नौकरी में प्रमोशन और व्यापार में बढ़ोतरी करने के लिए Navratri के दौरान आप एक पान का पत्ता लें और इसके दोनों तरफ सरसों का तेल लगा दें। इसके बाद इसे मां दुर्गा को अर्पित करें। पान के पत्ते को अपने सिर के पास रखकर सोएं। इसके बाद अगले दिन सुबह उठकर इस पान के पत्ते को किसी दुर्गा मंदिर के पीछे रख दें। ऐसा करने से नौकरी या व्यापार में आपकी सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी। साथ हाई माता रानी आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगी, क्योंकि ये खास उपाय बहुत ही सार्थक और सिद्ध उपाय होते हैं। बस इनको करने का तरीका बहुत सावधानी पूर्वक होना चाहिए। साथ ही माता रानी को प्रसन्न करने के और भी बहुत सारे उपाय होते हैं जिनसे माता रानी प्रसन्न होती है, क्योंकि बताया जाता है कि Navratro के नौ दिनों तक माता रानी धरती पर निवास करती है और सभी भक्तों की हर मनोकामना पूर्ण करती है। तो आपको भी ध्यान रखना है, बस उपायों को करते समय सावधानी बरतनी है।